Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? आई होप खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, हमारी दुआ है कि आप लोग हमेशा खुश रहें, पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करें और आपकी लाइफ में ढेर सारी खुशियां आएं। और डियर, इसी खुशियों के साथ में हम यहाँ पर जो रीडिंग करने वाले हैं, नो कॉन्टेक्ट के ऊपर ये रीडिंग रहेगा, चाहे वजह जो भी हो, third party situation हो या फिर आप लोगों के बीच में लॉन्ग डिस्टेंस हो या फिर कोई ऐसा रीजन आपके बीच में आ गया जिसकी वजह से नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन यहाँ पर हुई है। तो हम देखने की कोशिश करेंगे कि ये नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में आपके पार्टनर जो हैं उनकी फीलिंग्स क्या है आपको लेकर, या फिर नो कॉन्टेक्ट में आपके पार्टनर जो हैं अभी क्या फील कर रहे हैं। तो आपके पार्टनर की फीलिंग्स आपके लिए भी देखेंगे और अगर आपके लाइफ में कोई third party situation है तो आपके पार्टनर जो हैं वो क्या फील कर रहे हैं अभी third party के साथ में, तो वो सारी चीजें हम देखने की कोशिश करेंगे। जिसके भी कारण आपकी लाइफ में नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन हुआ है, क्या ये नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन खत्म होगा या नहीं होगा, वो चीज पर भी हमारा फोकस रहेगा। ओके, तो डियर शफलिंग हो रही है, आपको करना है फोकस अपने पार्टनर के ऊपर ताकि हमें एनर्जीज जो है वो मिल सके। ओके, तो चलिए देखते हैं, काफी शफलिंग हो चुकी है, अब देखते हैं कार्ड्स यहाँ पे क्या बता रहे हैं, क्या आ रहा है कार्ड से। ओके डियर, ये एक जनरल कलेक्टिव timeless reading है, जितना रेजोनेट करे उतना रख लीजिएगा, बाकी को स्किप कर दीजिए। सबसे पहले तो ये रिश्ता जो है बहुत ज़्यादा स्टक मुझे दिखाई दे रहा है, कहीं ना कहीं एक ऐसे सिचुएशन आप दोनों के बीच में आ गई है जहां पर आप और ये रिश्ता जो है वो अटक सा गया है, है ना। ये देखिए नाइन ऑफ पेंटिकल्स की भी एनर्जी है डियर, यहाँ से स्टार का कार्ड है। ओके, यहाँ से द सन की एनर्जी है, है तो पॉजिटिव एनर्जीज यहाँ से निकल के आई है। यहाँ हमारे पास में आया है सिक्स फाइव ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी। ओके डियर, तो फाइव ऑफ सोर्ड्स है। नेक्स्ट कार्ड जो आया है जजमेंट। ओहो, चलिए खुश हो जाइए, आपके लाइफ में तो जजमेंट आ रहा है, आपका प्यार भी आ रहा है, दौड़े दौड़े आ रहा है आपका प्यार डियर। आप देख लीजिए यहाँ पर आपकी विशेष जो है कुछ विश पूरी होने वाली है जो कहीं ना कहीं आपके दिल में बहुत ज्यादा हो सकता है आज आपने आ, कोई व्रत रखा है या कोई पूजा करी है और अचानक से आपकी विशेष जो है वो एकदम से पॉजिटिविटी आपकी लाइफ में आ रही है, सक्सेस आपकी लाइफ में आ रही है। अगर आप कैरियर को लेके बहुत टाइम से परेशान थे तो आपका कैरियर बनता हुआ दिख रहा है, सक्सेस आपको मिलती हुई दिख रही है। जहां पर आपने बहुत सारा पैसा लगाया था वो पैसा, वो मनी आपकी तरफ आता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। आपकी विशेष जो है वो पूरी हो रही है, बैलेंस आपकी लाइफ में आने वाला है।
नेक्स्ट कार्ड यहाँ पे क्या आ रहा है? सेवन ऑफ पेंटिकल्स, जस्टिस। क्या बात है भाई, जस्टिस भी आया है, जजमेंट भी आया है, हाई प्रिस्टेस आया है, और क्या यहाँ पे दिखाई दे रहा है? यहाँ पर तो सोर्ड्स की एनर्जी भी आई है, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स भी आई है, और डियर यहाँ से हमारे पास में टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, सिक्स ऑफ वॉन्ड्स है हमारे पास में, और यहाँ से हमारे पास में एस ऑफ सोर्ड्स और टेन ऑफ पेंटिकल्स। ओके, तो यहाँ पर कुछ लोगों के लिए मैं ये बोलूंगी कि बॉटम की एनर्जी चैरियट है। ओके, कुछ लोगों के लिए मैं ये बोलूंगी कि किसी तरह का एक्शन आपको देखने को मिल सकता है, वो भी आपके पार्टनर की तरफ से कोई ऐसा एक्शन, कोई ऐसा चीज आपको देखने को मिलेगी जो बहुत ही धमाकेदार होने वाला है इस रिलेशनशिप को लेकर। सबसे पहले तो बात करी जाए तो डियर ये रिश्ता नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में स्टक है, ठीक है। पूरी तरह से आपके पार्टनर किसी ऐसे सिचुएशन में स्टक है जहां पर ये कुछ सोच नहीं पा रहे हैं, ये कुछ समझ नहीं पा रहे हैं। तो क्या हो रहा है, मूड स्विंग भी हो रहे हैं आपके पार्टनर के। मूड स्विंग मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, बहुत ज्यादा एंजाइटी बनी है और कहीं ना कहीं इस रिश्ते में ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर जो भी रिश्ते में है, चाहे वो third party में इन्वॉल्व हो गए हैं या कोई ऐसा रिश्ता है जिसकी वजह से आप दोनों के बीच में नो कॉन्टेक्ट है, तो नो कॉन्टेक्ट की वजह मुझे यहाँ पर third party नजर आई है, क्योंकि यहाँ पर third party के कार्ड्स आए हैं और जो इस बात को बता रहे हैं कि आप लोगों के बीच में कोई तीसरा पर्सन इन्वॉल्व हुआ है और इस तीसरे के एंट्री के कारण शायद आप और आपके पार्टनर जो हैं वो बहुत ज्यादा अलग हो चुके हो, आप और आपके पार्टनर बहुत ज्यादा अलग हुए हो। वजह सिर्फ ये third party है। वजह यहाँ पर नो कांटेक्ट की मुझे दिखाई दे रही है। बहुत ज्यादा ब्लेम गेम खेले आपके पार्टनर ने, आप पर ब्लेम करने लगे, आप पर गुस्सा करने लगे, है ना, आप पर गलत गलत चीजें आपके पार्टनर ने बोली है। और यहाँ पर ये जो डिस्टेंस डिस्टेंस आप दोनों के बीच में आया है, आपके पार्टनर ने जो ये डिस्टेंस मेंटेन किया है ना, वो वजह third party ही है। दोनों में आ, कहीं ना कहीं बन, अनबन होने लगी है ना। आ, third party का मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि third party पार्टनर को अपनी तरफ खींचती है। third party जो है पार्टनर के साथ में एक तरह की ऐसी एनर्जी में है कि किसी तरह का कोई खींचातानी करना, किसी तरह का कुछ ऐसा करना कि जिससे आपके पार्टनर जो हैं वो कहीं ना कहीं आ, आपकी तरफ ना जाए, तो ऐसे खींचातानी third party करती रहती है। देखिए कार्मिक एनर्जीज भी यहाँ पर मुझे दिखाई दे रही है, कुछ कार्मिक एनर्जीज भी इस रिलेशनशिप में इन्वॉल्व है, जिसकी वजह से आप दोनों के रिश्ते में कहीं ना कहीं ब्रेकअप हुआ है, जिसकी वजह से ये रिश्ता जो है टूटा है। देखिए इस रिश्ते को जजमेंट मिलता दिखाई दे रहा है, क्योंकि जजमेंट का कार्ड है और कहीं ना कहीं न्याय आपके हिस्से में आता हुआ दिख रहा है। third party जो है उसको अपने कर्मों को भुगतना पड़ेगा। यहाँ पर कर्मा बैलेंस करने के लिए लग रहा है और third party को अपना कर्मा तो भुगतना पड़ेगा, क्योंकि third party ने क्या गलती करी है। third party ने आपके रिलेशनशिप में कहीं ना कहीं बैलेंस जो बना हुआ था उसको छुपके से, है ना, छुप छुप के गलत करने की कोशिश करी है। मतलब आपके और आपके पार्टनर के बीच में कुछ चीजें इसने खराब करने की कोशिश करी है और जो बातें यहाँ पर निकल के दिखाई दे रही है कि इस third party ने जैसा, अ, बिहेवियर आपके साथ में किया, आपके पार्टनर के साथ में किया, तो ये एक चोरों वाली चीज दिखाई दे रही है कि third party छुप छुप के गलत चीज कर रही थी। और अब क्या हो रहा है, जब इसने बैलेंस खराब कर दिया आपके लाइफ में, बहुत ज्यादा टॉक्सिक रिलेशनशिप बना दिया, एक दूसरे को आप फेस नहीं कर पा रहे हो, एक दूसरे से आप बात नहीं कर पा रहे हो, इतनी ज्यादा डिस्टेंस, इतनी ज्यादा दूरियाँ इस third party ने आप दोनों के रिलेशनशिप में ला दी है। तो वो चीज यहाँ पर दिखाई दे रही है। सब कुछ ये third party पार्टनर के साथ कर रही है। क्यों कर रही है? क्योंकि ये आपके पार्टनर को डिप्रेशन में लेके जाना चाहती है। इस third party का एक ऐसा मकसद यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि ये आपके पार्टनर के मूड को बार बार बदलने की कोशिश करती रहती है, है ना। यहाँ पर देखिए third party के साथ में आपके पार्टनर अगर इन्वॉल्व है तो मुझे ऐसा लग रहा है कि third party के साथ में जो आपके पार्टनर इन्वॉल्व है, यहाँ पर third party को लेकर आपके पार्टनर बहुत सारी चीजों के ऊपर, अ, सोच विचार कर रहे हैं, बहुत ज्यादा, अ, ओवर, ओवर ही सोच रहे हैं डियर इस third party को लेकर, लेकर। दोनों एक दूसरे के, अ, सामने हैं और ऐसी सिचुएशन है कि पार्टनर ट्रस्ट नहीं कर पा रहे third party पे, third party ट्रस्ट नहीं कर पा रही है पार्टनर पर। मतलब दोनों के लिए बहुत ज़्यादा अलग सिचुएशन यहाँ पर दिखाई दे रही है। पर ये समझ लीजिए कि अब जजमेंट यहाँ पे निकल आया है। अगर जजमेंट यहाँ पर आया है तो आपके साथ में जजमेंट होने वाला है। जब इंसान है ना बहुत ज़्यादा दुख और दर्द से गुजरता है ना, तो उसको जो पेन होता है, जो सफरिंग उसे करनी पड़ती है ना, वो जिंदगी भर भूलता नहीं है। तो यहाँ पर आपके पार्टनर इस third party में चले तो गए, जो गए तो बड़े खुशी से थे, लेकिन जब वो उस रिलेशनशिप में रहने लगे, उस रिश्ते में रहने लगे, तो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर को एक ऐसी चीज ने घेर लिया, ऐसे उनके थॉट्स होने लगे कि वो बहुत, सबसे पहले तो वो बहुत कंफ्यूज रहने लगे। ठीक है, उनसे आप को छीना गया, आप उनके जिंदगी में नहीं रहे, आपने उनको कहीं ना कहीं छोड़ दिया या फिर उनने आपके साथ में ब्रेकअप कर लिया, तो वो सिचुएशन यहाँ पर दिखाई दे रही है। हालात ऐसे हो गए कि आप दोनों एक दूसरे से दूर हो गए। यहाँ पर पहली चीज क्या हुई, आप उनसे दूर हो गए। दूसरा, third party के पास गए तो third party ने क्या करा, अटैच तो कर लिया अपने साथ में, है ना, जोड़ तो लिया third party ने, लेकिन उस third party ने इनको जो दुख दिया है, जो दर्द दिया है, जिस दर्द को वो सहन कर रहे हैं, जितना अति कर सकती थी ये third party इसने करी है। और इस third party के अति के चलते आपके पार्टनर अपने पेशेंस, अपनी हैप्पीनेस सब कुछ खो दिया। क्यों खो दिया? क्योंकि इस third party ने जो दुख और दर्द उन्हें दिया ना, वो असहनीय है। जो पेन, जो सफरिंग से आपके पार्टनर गुजरे हैं ना, वो उनको कुछ लेसन सिखा गया है और इनको कहीं ना कहीं कुछ चीजें समझ आई है कि इंसान को स्पिरिचुअल जर्नी की तरफ कहीं ना कहीं सोचना चाहिए। कहीं ना कहीं इनका ध्यान भी अभी हो सकता है आप इनको बहुत ज्यादा कहते थे कि भाई आप अपनी स्पिरिचुअल जर्नी को पहचानो, आपको यूनिवर्स क्या कहना चाहता है, डिवाइन क्या कहना चाहता है, ये तब नहीं सोचते थे। लेकिन जब सफरिंग से गुजरा इंसान, जब दर्द से गुजरा, जब इसको बहुत ज्यादा पेन हुआ, तो कहीं ना कहीं इसकी स्पिरिचुअल जर्नी स्टार्ट हो गई और वहीं से इसको कुछ कुछ लेसन सीखने को मिलने लगे, वहीं से इसकी लाइफ जो है चेंज होने लगी। जब तक वो लेसन नहीं सीखेंगे ना, तब तक कहीं ना कहीं इनको ये नहीं पता चलेगा कि इनका सोल पर्पस क्या है, ये क्यों इस तरफ आते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पर वो चीज मुझे दिखाई दे रही है। देखिए third party पार्टनर को क्या करके रखना चाहती है। ये third party की अगर हम बात करें तो ये third party आपके पार्टनर को अपने इशारों पर चलाना चाहती है, उसी के साथ साथ अपने कंट्रोल में रखना चाहती है। उससे ऐसी उम्मीद रखती है कि आपके पार्टनर जो हैं इस third party के हिसाब से ही कहीं ना कहीं मूव करे, इस third party के कहने से ही वो कहीं ना कहीं चले। third party और पार्टनर जो हैं उनमें एक ऐसी सिचुएशन दिखाई दे रही है कि पूरी तरह से बहुत ज्यादा चीजें जो है वो खराब हो रही है। यहाँ पर पार्टनर third party को लेके थोड़ा डिप्रेशन में है, third party को लेके थोड़ा सा परेशान है आपके पार्टनर। वजह आप हो, क्यों? क्योंकि आपसे उनका कम्युनिकेशन बंद हो गया है, आपसे उनकी बातचीत नहीं हो रही है। इस बात को लेकर आपके पार्टनर जो हैं थोड़ा सा कंफ्यूज भी हो रहे हैं, थोड़ा सा परेशान भी हो रहे हैं। ऊपर से third party उनको बार बार किसी बात के लिए ब्लेम कर रही है, बार बार उनको कहीं ना कहीं किसी केस में फंसाने की बात कर रही है। बहुत दिन से एनर्जी आ रही है कोर्ट केस, केस वगैरह की, तो डियर देख लीजिएगा आप लोगों का अगर केस चल रहा है आपके पार्टनर के ऊपर, या तो कोई केस होने वाला है या फिर ये third party उनको कहीं ना कहीं किसी तरह के माइंड ब्लेम खेलने वाली है, कुछ गेम प्लान करने वाली है, ऐसी एनर्जी यहाँ पर दिखाई दे रही है। third party और पार्टनर के बीच में अंडरस्टैंडिंग खत्म हो रही है, दोनों के बीच में गैप मुझे दिखाई दे रहा है। जो काम इस third party ने आपके साथ किया था कि आप दोनों के बीच में जो अंडरस्टैंडिंग थी, जो एक बॉन्डिंग थी, उसको तोड़ा था, आज वही स्थिति इस third party की निकल रही है। तो थोड़ा सा इस third party की वैल्यू मुझे कम होती हुई दिख रही है पार्टनर की नजरों में। गैप बहुत आ गया है दोनों के बीच में, एक डिस्टेंस बहुत हो गया है, दोनों की कम्युनिकेशन जो है वो भी खराब हो गई है एक दूसरे के लिए। ना third party समझ रही है पार्टनर को, ना पार्टनर third party को समझ रहे हैं। अभी पार्टनर third party के साथ खुश नहीं है डियर, ये चीज यहाँ पर दिखाई दे रही है। अंदर से टूटे टूटे हैं ये पार्टनर third party के साथ अगर हैं तो ये उनका एक तरह से कार्मिक रिलेशनशिप है जो वो third party के साथ हैं। देखिए, ये आपके पार्टनर को फेस करना पड़ेगा और करना ही पड़ेगा। और जब तक आपके पार्टनर कुछ चीजों को सीखेंगे नहीं, कुछ चीजों को जल्द से जल्द कर्मा रिलीज करेंगे नहीं, तब तक ये निकल नहीं पाएंगे। तो यहाँ पर आपके पार्टनर को ये कर्मा फेस करना पड़ेगा और इससे निकलना पड़ेगा। जो ट्रिगर इनको मिल रहा है उससे कुछ ना कुछ लेसन इन्हें सीखने पड़ेंगे। third party को लेकर पार्टनर को बहुत हेडेक होने लगा है, बहुत ज़्यादा डियर। और अब आपके पार्टनर जजमेंट चाहते हैं। यहाँ पर अगर उनके ऊपर कोई केस है तो वो चाहते हैं कि इस केस से वो कहीं ना कहीं बरी हो जाए, निकल जाए, क्योंकि उनको अब third party में कोई इंटरेस्ट नहीं है। third party ने काफ़ी हद तक आपके पार्टनर को जीतने के चक्कर में बहुत जलील करा दिया है, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन दे दिया है, बहुत ज़्यादा उनके काम पर जो वर्क था उसको भी उन्होंने ओवरलोड दे दिया है। तो आपके पार्टनर अपनी जिम्मेदारियों को अच्छे से निभा रहे थे, सब कुछ अच्छा कर रहे थे, पर third party शायद उन्हें नहीं समझ पाई। लेकिन आपके पार्टनर आपको समझ गए हैं। आपके पार्टनर की मुझे एक ऐसी पॉजिटिव एनर्जी मिल रही है कि वो आपके साथ में जस्टिस करना चाह रहे हैं, है ना। आपके कैरियर में भी अब मुझे ऐसा लग रहा है कि जस्टिस आता हुआ दिख रहा है और किसी का सपोर्ट हो सकता है आपको, कहीं ना कहीं डिवाइन का सपोर्ट मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और स्पिरिचुअल जर्नी स्टार्ट हुई है डियर आपकी, एक स्पिरिचुअल जर्नी, या आपने कोई नॉलेज ली है किसी तरह का, तो मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि एक स्पिरिचुअल जर्नी आपके सामने आ रही है। आपके पार्टनर जब आपकी लाइफ में आए तो मानो सपनों का राजकुमार आपके सामने आया था। आपको ऐसा लगा कि आपके सपने सारे पूरे हो गए, क्योंकि ये कार्ड बता रहा है कि आपके विशेष पूरी हो गई थी, ऐसा आपको फील हुआ था। या फिर आप अपने पार्टनर से जब फर्स्ट टाइम मिले थे तो उनको मिलते ही आपकी एनर्जी में आपने ऐसा देखा कि जैसे कि इस, इस बंदे के साथ में, इस पार्टनर के साथ में मेरा फ्यूचर बहुत अच्छा रह सकता है, मेरी लाइफ बहुत अच्छी रह सकती है और मेरी और इसकी बहुत आगे तक चलेगी और बहुत अच्छा था सब कुछ। लेकिन इस थर्ड पर्सन के आ जाने से कहीं ना कहीं पार्टनर ने आपके साथ में गद्दारी करी है, कहीं ना कहीं आपके पार्टनर ने आपको धोखा दिया है। तो वो चीज़ यहाँ पर निकल के आ रही है। जो धोखा, जो चीजें इन्होंने आपके साथ में करी, उसका आपके ऊपर, आपके माइंड पर बहुत इफेक्ट पड़ा है। आप आज भी किसी पर ट्रस्ट नहीं कर पाते हो, वो वाली चीज मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। अच्छा रिश्ता था पर ज्यादा टाइम नहीं टिका डियर। ये रिश्ता आपको प्यार पर भरोसा था, आपको अपने लव पे भरोसा था, आप उस इंसान पर आंख मूंद के भरोसा करते थे, लेकिन इस इंसान की कमियों के चलते, इस इंसान के गलतियों के चलते यहाँ पर आपने अपने आप को बहुत पेन दिया है, बहुत दर्द दिया है। जो दर्द आप सह रहे हो ना, वो आप को पता है कि यार ये पार्टनर का दिया हुआ है, फिर भी आप कहीं ना कहीं उससे कोई गिले शिकवे नहीं कर रहे हो। आपने ये सोच लिया है कि देखो अगर उसको रियलाइज होगा, उसको कहीं ना कहीं मेरे प्यार की कद्र होगी, तो वो इंसान जो है मेरी तरफ आएगा, मुझसे बात करेगा, मुझसे बोलेगा कि भाई मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। तो यहाँ पर नो कॉन्टेक्ट जो हुआ है उसके बाद आपके पार्टनर ने कई लेसन सीखे हैं, कई चीज़ें समझी हैं और डियर आपको भी बहुत सारी चीज़ें रियलाइज हुई है, बहुत सारी चीज़ों को आप जान पाए हो। और मुझे ऐसा लग रहा है ज़्यादा टाइम का ये रिश्ता नहीं है, कुछ लोगों के लिए तो बहुत लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप है। तो दो एनर्जी मिल रही है, कुछ लोगों का तो नया नया प्यार था और ब्रेकअप हो गया, और कुछ लोगों का तो बहुत पुराना रिश्ता था, फिर भी यहाँ पर मनमुटाव हुआ इस थर्ड पर्सन की वजह से। आपके पार्टनर की मुझे ऐसी एनर्जी दिखाई दे रही है कि आपके क्लोज आना चाहते हैं, आपके करीब आना चाहते हैं। जब ये इंसान आपके क्लोज आएंगे, जब आपके करीब आएंगे, तो ये आपको अपना कप ऑफर करना चाहते हैं, अपना प्यार करने का तरीका ये आपको दिखाने वाले हैं कि भाई इनसे गलती हो गई है, एक बार आप इनकी तरफ देखें पलट कर, एक बार आप इनके प्यार को भी देखें कि ये किस तरह से आपसे प्यार करते हैं और कितना अनकंडीशनल लव ये आपको देना चाहते हैं, वो चीज़ ये आपको कहीं ना कहीं दिखाना चाहते हैं। मतलब अभी तक ये बंदा छुपाता था, आपसे शेयर नहीं करता था, लेकिन अब यहाँ पर जो इनकी एक जर्नी स्टार्ट हुई है, जो अवेकनिंग हुई है इनके अंदर, वो कहीं ना कहीं इनको ऐसा बता रही है कि अपने जज्बात, अपनी फीलिंग्स आपके सामने रख पाएंगे। मुझे ऐसा लग रहा है आपके लिए कुछ करने की चाहत आपके पार्टनर के अंदर मुझे दिखाई दे रही है, आपकी मदद करेंगे और डियर आपको अपने ट्रोमा से निकालना चाहते हैं। जिस भी ट्रोमा में इन्होंने आपको डाला है, जिस भी तरह की प्रॉब्लम में इन्होंने आपको डाला है, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन, बहुत ज़्यादा एंजाइटी में इन्होंने इन्होंने आपको डाला है, तो वो एंजाइटी, वो चीज़ों से आपके पार्टनर जो हैं बाहर निकलने की कोशिश करेंगे। आप हेल्पलेस सा फील करते हैं डियर, और आप पहले बहुत एनर्जी वाले थे, बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक थे, लेकिन अभी ऐसा लग रहा है कि आपकी एनर्जी जो है लो हो चुकी है। आप अभी बहुत टूटा टूटा सा फील कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा लो एनर्जी में आप रह रहे हैं और अभी आपको ज़रूरत है, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा ज़रूरत मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है कि आपको ज़िंदगी में बैलेंस चाहिए, क्योंकि आपकी लाइफ से जो बैलेंस चला गया है इस third party के कारण, आप उससे बहुत ज़्यादा परेशान हो, बहुत ज़्यादा। third party के कारण मुझे ऐसा लग रहा है बहुत ज़्यादा परेशानी आपकी लाइफ में आ गई है। देखिए ये third party अपनी लाइफ में कुछ आ, ऐसा फंस चुकी है कहीं ना कहीं, हो सकता है इसके कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हो सकता है ये third party जो है मैरिड है और इसके बच्चे वापस आ गए हैं या इसका पति वापस आ गया है और अभी आपके पार्टनर के साथ में ये लिविंग रिलेशनशिप में रह रही थी, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में फंसा के रखा था आपके पार्टनर को। तो यहाँ पर इस third party की परेशानियां बढ़ती हुई दिख रही है। ये third party के ऊपर जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी उसमें ये उलझती हुई दिख रही है। third party पैसों को लेकर थोड़ा सा परेशान भी हो रही है कि अभी उसकी लाइफ में क्या होने वाला है। परेशानी यहाँ पर दिख रही है डियर third party की तरफ से। पहले जैसी बात नहीं है दोनों के रिलेशन में, ना ही आपके पार्टनर third party की तरफ पहले जैसे अट्रैक्ट हैं, ना ही third party यहाँ पर अट्रैक्ट है। दोनों के बीच में बहुत ज्यादा दूरियां, बहुत ज्यादा डिस्टेंस यहाँ पर दिख रहा है, खुश नहीं है और अपने बेनिफिट के हिसाब से ये third party पार्टनर को कंट्रोल करती है। तो ये तो रही बात third party की। बात करी जाए आपकी, तो देखिए देखिए जो आपके पार्टनर ने किया, चाहे वजह जो भी रही है, पर नो कांटेक्ट में जो भी आपके पार्टनर ने आपके साथ में किया है, आपका मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप अपने ऊपर ध्यान ही नहीं दे रहे हो। जो दर्द आपको मिला है, जो तकलीफें आपने सही है, उसके बाद से आप अपने ऊपर बिल्कुल भी फोकस नहीं कर रहे हैं। दर्द, दवा, तकलीफ सब भूल बैठे हो। जो दर्द आपको हो रहा है आप उस दर्द पे ध्यान नहीं दे रहे हो। जो दवा आपको करानी चाहिए, ऐसा लग रहा है काफी लोगों को हेडेक रहता है, आप कोई टैबलेट, कोई इलाज नहीं करा रहे हो, बस अपने दर्द में, अपनी तकलीफों में पड़े हुए हो। ऐसे कैसे काम चलेगा डियर? नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन हुई है, ब्रेकअप हुआ है, पार्टनर छोड़ के चला गया है, बहुत दर्द हुआ है आपको, क्योंकि आप उस इंसान से दिल से अटैच थे, आप उससे दूर होना नहीं चाहते थे, लेकिन आपके पार्टनर को और आपके बीच में जो दूरी आई है इसकी वजह तो कोई और इंसान है। आप सोचते हो कि यार इस इंसान ने मेरी लाइफ को बर्बाद कर दिया है, इस इंसान ने मेरी जिंदगी को बहुत ज्यादा जहन्नुम बना दिया है। बार बार आपका फोकस उस इंसान की तरफ जा रहा है। अपने दर्द को और अपनी दवा को तो आप भूल चुके हो। आप में से काफी लोगों को बहुत ज्यादा कुछ ऐसे इशू हैं, हेल्थ इशू हैं, जिसके चलते आपको इलाज कराना बहुत ज़रूरी है। हो सकता है समय पे दवाई लेना ज़रूरी है, पर आप ये चीज़ें नहीं कर रहे हो। आपकी शारीरिक पीड़ा आपको दिख नहीं रही है, आपके दर्द कहाँ हो रहा है, क्या तकलीफ हो रही है, वो आप फील ही नहीं कर रहे हो। इतना ज़्यादा लो एनर्जी में रहोगे तो कैसे अपनी लाइफ में पॉजिटिविटी को पाओगे? यूनिवर्स आपको कह रहा है, डिवाइन आपको कह रहा है कि आपको अपनी आगे की जर्नी को देखना होगा जो बहुत ही स्पेशल है। और आप क्या कर रहे हो, आप रो रहे हो, आप स्टक हो चुके हो। आपको उस स्टक सिचुएशन से बाहर निकलने की जरूरत है। आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं डियर काफी चीजों को, पर आप दिल से चाहते हो कि अपने पार्टनर को third party से बचा लो। तो यहाँ पर अगर मेरे व्यूअर्स जो है प्रार्थना कर रहे हैं और कहीं ना कहीं आपका पार्टनर आपको छोड़ के इस third party के साथ चला गया है, शादी कर ली है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में चला गया है, या लिविंग रिलेशनशिप में रह रहा है, या आता जाता रहता है, ऑन ऑफ करता रहता है, तो भी मुझे ये लग रहा है आप अपने पार्टनर को लेके बहुत ज्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हैं। आप दिल से चाहते हैं कि आपके पार्टनर third party से बच जाए। आपके दिल में है, भले इस इंसान ने आपके साथ में फ्रॉड किया है third party के चक्कर में, मगर आपके दिल की चाहत है कि आप उस पार्टनर को बचाना चाहते हैं, है ना। आपको देखे तो आप चाहते हो कि पार्टनर भले आपके पास ना आए पर वो third party से निकल जाए, वो third party से कहीं ना कहीं मूव हो जाए, ऐसी एनर्जी दिखाई दे रही है। third party के चंगुल से निकल जाने के लिए आप बहुत ज्यादा प्रार्थना करते हो, भगवान से कहते हो कि हे ईश्वर, मेरे पार्टनर को इस third party के चंगुल से बाहर निकालो। तो आप जो दुआ कर रहे हो, आप जो प्रेयर कर रहे हो, कहीं ना कहीं जजमेंट तो हो गया डियर, आपकी दुआएं कबूल हो गई है। और आप में से जिन लोगों का ऐसा दिखाई दे रहा है, रो रहे हैं, बहुत ज्यादा तकलीफ में है कि नहीं मेरा पार्टनर तो चला गया मुझे छोड़ के, तो वहां से आपके पार्टनर को निकलने में थोड़ा जद्दोजहद करनी पड़ रही है, बहुत हाथ पैर मारने पड़ रहे हैं। हालांकि वो भी खुश नहीं है उस third party situation में, पर वो भी तड़प रहे हैं। लेकिन जो लोग अपने आप को अवेकन कर चुके हैं, जो लोग बहुत पॉजिटिव सोच रहे हैं, अगर मेरा पार्टनर आना होगा तो आएगा ही आएगा, बहुत सारी पॉजिटिव एनर्जी के साथ में यहाँ पर अगर आप मैनिफेस्ट कर रहे थे या फिर आप प्रेयर कर रहे थे या फिर आपकी दुआएं थी, तो वो कबूल हुई है डियर। आपका पार्टनर आपकी तरफ आ रहा है, एनर्जी को क्लेम कीजिए, यूनिवर्स को, डिवाइन को थैंक यू बोलिए। नो कांटेक्ट कराने वाली जो third party है उसके अगेंस्ट जा रहा है सब कुछ, उसके हिस्से में वो चीजें जाती हुई दिख रही है जो उसने आपकी तरफ भेजी थी। तो सारी नेगेटिविटी उस third party के लाइफ में मुझे इंटर होती हुई दिख रही है। बहुत जल्द उतार चढ़ाव इस third party की जिंदगी में आएगा। और देखिए, देखिए यहाँ पर ये भी दिखाई दे रहा है, पार्टनर भले आपके पास ना आए, ऑन ऑफ करता रहे, पर वो third party से भी निकलने की हर मुमकिन कोशिश करेगा। बहुत ज्यादा एक्शन वाली एनर्जी है, एक ऐसा फास्ट एक्शन वो लेंगे जिसके चलते आप देखिएगा कि आपने कभी उम्मीद नहीं करी थी कि इंसान जो है इस third party को सडन छोड़ भी सकता है, क्योंकि इस third party को छोड़ने के लिए इसको बहुत बड़ा कलेजा चाहिए। और ये पार्टनर जो है अभी उसी एनर्जी में मुझे दिखाई दे रहे हैं कि बहुत ही स्ट्रांग निकल के आने वाले हैं आपके पार्टनर। आप अपनी लाइफ के लिए, अपने लिए फैसला लेना चाहते हैं। आप चाहते हो कि मेरे फ्यूचर को लेकर, मेरे कैरियर को लेकर, मेरे लव रिलेशनशिप को लेकर मुझे एक डिसीजन लेना चाहिए। अपनी लाइफ के लिए एफर्ट्स कर रहे हो आप, है ना, चाहे वो आपके हक की बात हो, चाहे वो आपके कैरियर की बात हो, चाहे वो आपके लव की बात हो, पर आप चाहते हो कि मुझे अपनी लाइफ पर फोकस करना चाहिए, अपने आप पर एफर्ट्स करने चाहिए ताकि मेरी लाइफ जो है, मेरा फ्यूचर जो है वो कहीं ना कहीं मैं प्लान कर सकूं। आपको पार्टनर के साथ जीना है, इसीलिए आप कहीं ना कहीं हार नहीं मान रहे हो, नहीं तो आप कब की हार मान चुके होते। नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में, ब्रेकअप सिचुएशन में आपने हार नहीं मानी है, क्योंकि आपको उम्मीद है कि आपका पार्टनर जो है वो कहीं भी चला जाए, घूम फिर के आता तो आप ही के पास है, ठीक है।
आपको लगता है कि आप इतना समय पार्टनर को दे चुके हो, इतना वक्त आप पार्टनर को दे चुके हो कि आपका समय बर्बाद तो नहीं हो रहा है। कभी-कभी आपके दिमाग में, कभी-कभी आपके जहन में ये बातें घर कर जाती है कि यार इतने टाइम से तो मैं इस इंसान को वेट कर रही हूँ, इतने टाइम से तो मैं इस इंसान को समय दे रही हूँ, फिर भी अगर मेरी लाइफ में चीजें खराब हो रही है, क्या सही होगी या नहीं होगी, मेरा फ्यूचर बनेगा या नहीं बनेगा, ऐसा तो नहीं कि मैं इस पार्टनर के चलते अपना फ्यूचर खराब कर रही हूँ। तो बहुत सारे डाउट्स जो हैं आप क्लियर भी करोगे अपने ही हाथों से, वो चीज दिखाई दे रही है। पार्टनर जो हैं कहीं ना कहीं आ, सच में आपकी वैल्यू को समझ पाए हैं, मुझे ऐसा दिखाई दे, दे रहा है, ठीक है। देखिए third party के चंगुल से तो निकलना ही है आपके पार्टनर को। आपके पार्टनर को कुछ चीजों को समझना है, कुछ चीजों को रियलाइज करना है। पार्टनर गलत डायरेक्शन में गए थे डियर, है ना। हो सकता है उनका नेचर बदल गया, हो सकता है आप दोनों के बीच में जो पहले जैसी बातें थी वो अब नहीं है, हो सकता है ना, कुछ भी बात हो सकती है कि जैसा आपको लगता था कि आपका पार्टनर है, आपने उसके अंदर चेंज देखा है, तो किसी थर्ड पर्सन के आ जाने से आपके पार्टनर के अंदर जो चेंज दिखाई दिया, जो उसका बिहेवियर चेंज हुआ, जिस भी कारण से बदलाव, पार्टनर गलत डायरेक्शन में गए, है ना, उनका नेचर बदल गया, बिहेवियर चेंज हो गया, आप अपने गम में घुट रहे हो। आपका मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके जो गम है उस गम को लेकर आप घुटन महसूस कर रहे हो, उस गम को लेकर आपको बहुत तकलीफ हो रही है। और डियर कहीं ना कहीं अपनी जो दर्द है, जो तकलीफ है, जो दर्द हो रहा है ना आपको कुछ ना कुछ, उसको आप दबा के बैठ गए हो। आप बहुत प्रैक्टिकल बन गए हो डियर, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। अपने इमोशंस को दबाना सीख गए हो। हालाँकि आपके अंदर इतना वो मुझे नहीं लगता है कि आपके अंदर इतने पेशेंस रख पा रहे हो, इतनी चीजें हैं, पर ये दबाना कहाँ से सीख गए हो डियर? अपने दर्द को आपने दबाना सीख लिया है, वो चीज एनर्जी यहाँ पर दिख रही है। पर यहाँ पर एक नई बात दिख रही है कि आपके पार्टनर आपकी तरफ बहुत ही पॉजिटिव वे में आने वाले हैं, एक न्यू बिगनिंग स्टार्ट करनी है उनको। और ये सारी चीजें अगर हो रही है, आपको अगर जजमेंट मिल रहा है, जस्टिस मिल रहा है, और ये बहुत ही सीक्रेट तरीके से आपकी लाइफ में एंटर होंगे डियर, बहुत ही सीक्रेट तरीके से, क्योंकि इनको पता है कि अगर इन्होंने हल्ला करा और third party को पता चला तो चीजें जो है वो खराब हो सकती है। तो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर को भी डाउट है third party पर कि ये third party जो है हल्ला होने पर आपके पार्टनर के बढ़ते कदमों को रोक देगी, तो इसलिए third party से आपके पार्टनर सीक्रेट रख रहे हैं, बताना नहीं चाहते हैं। पर ये जो भी एक्शन लेंगे, जो भी चीज करेंगे, बहुत ही धमाकेदार और बहुत फास्ट एक्शन आपको दिखने को मिलेगा। ऑन ऑफ करते रहते हैं डियर आपके पार्टनर, पर ये हैंग्ड सिचुएशन से बाहर निकलेंगे। एनर्जी बहुत अच्छी है। वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज लाइक एंड शेयर कीजिएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।